तो हेलो गाईज क्या आले सबके अब ये वीडियो में ऐसी बना रहा हूं तो अभी मैं पिछले 10-15 दिन से ऑफ-लाइन था मतलब ऑनलाइन में बिल्कुल भी नहीं था अल्मोस्ट ना के बराबर था क्योंकि घर में शादी थी बहन की शादी थी तो वहां पे काफी बिजी था और आज ही मैंने सारी चीजे चेक आउट करी हैं वापिस बेक टू ऑल्लाइन आया हूं तो एक चीज में देख रहा हूं भाई जो गुगल ने हैं मार्च 2024 का कोर अप 2024 का अपडेट में मेरी वेबसाइट डाउन चली ड़ी मेरी वेबसाइट अब चली गई मेरी वेबसाइट पर कोई सेट नहीं हुग इतना तो चलो पर जब भी भी किसी core update की वीडियो बनाई है उसमें एक चीज हमेशा आपको बात करी है जैसी कोई update आता है आपको तुरंत react नहीं करना है उस update को rollout होने में time लगता है Google खुद officially बोलता है किसी को एक हफता, दो हफता, एक महिना उससे जादा भी लग सकता है उसमें आपकी website down हो सकती है, उसमें आपकी website अब भी हो सकती है हो सकता है जैसी core update आए आपकी website हिट हो जाए और जैसी core update पूरा rollout हो आपकी website का traffic वापिस आ जाए या उससे भी उपर चला जाए हो सकता है जैसी core update आए आपकी website का traffic बहुत जादा boost हो गया जैसी core update खतम हुआ आपकी website का traffic डाउन हो गया और उससे पहले complete rollout होने से पहले आप अपनी website पर changes कर रहे हो तो मतलब भाई आपसे पागल कोई भी नहीं है आपसे बेवकुफ इनसान कोई भी नहीं है क्योंकि जब google officially कह रहा है कि भाई हमें इतना time इस update को complete होने में लगेगा तो भाई उससे पहले step क्यों लेते हूँ मैंने पीछे जितने भी core update के उपर वीडियो बनाई है उनमें आप लोगों को हमेशा बोला है जब तक आपका जो भी update है google के update आते रहेंगे जब तक वो update complete rollout नहीं होता google officially नहीं बोलता आपको website पर कुछ भी छेड़ने की ज़रू जब आपकी website का जो आपका google update हो पूरा rollout हो जाए उसके बाद आपको जो भी आपने monitor करा उसके बाद आपको steps लेने की आपको देखना है analyze करना कि भाई क्या क्या दिक्कत आई है किस वज़े से traffic डाउन हो आया किस वज़े से अप हुआ है डाउन हो आ तो मुझे अब क्या action अब मैं आपको एक real official जो google बोलता है वो आपको दिखाता हूँ और इसके बाद भी आप लोगों की आखे नहीं खुली आप ऐसी फालतों की वीडियो देख रहे हो तो भाई ब्लॉगिंग में कभी successful नहीं हो पाऊगे ठीक है अब यह देखो मैं यहाँ पर आ गया हूँ मैंने computer screen open करी है और यहाँ पर अगर आपको दिख रहा होगा what web creator should know about our March 2024 core update and new spam policies ठीक है अब यहाँ पर देखो March 5 की तारीख है today we announced the March 2024 core update this is designed to improve the quality of search by showing less content that feels like it was made to attract clicks and more content तो यह सब को छोड़ो आप थोड़ा सा नीचे और जाओ और यहाँ पर पड़ो इसको यह पड़ो the March 2024 core update is more complex update than our usual core update involving changes to multiple core system it also marks an evolution in how to identify the helpfulness of content तो भाई जब Google officially कह रहा है कि यह जो March 2024 की core update है यह अब तक की सबसे complex update है पीछे जितनी भी update आई है उन में से और आपको यहाँ पर time देना है just as we use multiple system to identify और यह सब चीजे अब उसके बाद एक और बाकी इस link को मैं description में दे दूँगा जो official link है यहाँ से अगर आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा फालतोगी वीडियो देखनी की ज़रूत नहीं है एक तो मैंने आपको यह चीज highlight करनी थी कि यह सबसे complex update है अब तक का Google का जो कि उन्हेंने officially बोला है कहीं चीजों पर आपको officially यकीन करना चाहिए अब उसके बा होने में एक महीना लगेगा उससे ज्यादा भी लग सकता है और यहाँ पर आपकी रैंकिंग में काफी सारी fluctuation आएंगी पहले से ज्यादा fluctuation आएंगी अप डाउन हो सकता है as compared to previous update as different system get fully updated and reinforce which either we will post on our google search status dashboard when the update is finished यानि कि clearly बोल रहा है कि जब हमारा rollout complete हो जाएगा तब हम आपको notify भी करेंगे ठीक है और उसके बाद there is nothing new or specific that creator needs to do for this update as long as they have been making satisfying content made for public for those who had might be ranking as well we strongly encourage reading our creating helpful reliable public first content help page तो भाई clearly अब इससे clear और इससे आसान भाशा में आपको और क्या बताया जाए कि भाई ये one of the complex update है इसको complete rollout होने में एक महिना लगेगा उसके बाद आप Google के official पे आपको update भी दे दिया जाएगा कभी ये rollout finish होगा और यहापर आपको clearly बोला गया है कि आपको अ होना चाहिए जब तक आपका update rollout नहीं होता तब तक आपको सिर्फ monitor करना है कि आपकी website पर क्या changes हो रहा है क्या चीज़े हो रही है उसके बाद जब rollout हो जाए तब आपको action लेना है कि मुझे content को update करना है नया content डालना है विकार content को delete करना है internal linking करने external linking करने जो सारी चीज़ में आ रहा है तो भाई आपके कभी समझ में आने वाला नहीं है मैं थोड़ा कड़वा बोलूँगा लेकिन फिर blogging छोड़ दो क्योंकि इतनी simple सी चीज आपको समझ में नहीं आ रही है तो भाई क्या ही करूं मेरी जो कुछ क्या क्या चीज़ हो रही है क्या क्या चेंज़ हो रहे हैं जब तक यह update पूरा रोल आउट ना हो जाए उसके बाद action लोगा तो यह थी एक छोटी सी वीडियो अभी जस्ट मैं आया हूं बाकी चीज़े टाइम टाइम अपडेट आते रहेंगे वीडियो आते रहेंगी बा